दोस्तों बागे लक्ष्मी काने वाले एपिसोड में आप लोग देख पहेंगे कि किस तरीका से आकरकार यहां पर निलम बोय है ति ज्यादा चिंतित नजरा रही है मलिसका के लिए और अब रिशी और लक्ष्मी से भी बात करती हुई नजराएगे कि आकरकार ना जाने क्या हो रहा है कि यहां पर मलिसका फॉन नहीं उठा रही है जी हां दोस्तों क्योंकि यहां पर चिंता सता रही है आकरकार यहां पर निलम को वह भी मलिसका की क्योंकि दोस्तो इस समय लग रहा है नीलम को भी कि ऐसा नहों मल इसका कोई संकट में हो क्योंकि दोस्तो बलबिंदर के संकट में फसने वाली है आखिरकार यहां पर मल इसका और मल इसका थोड़ी घणी नहीं बलकि एक अलग ही लेवल से फस्ती हुई नज़र आने वाली है कहते हैं जो होता है अच्छे के लिए होता है लेकिन दोस्तों अब जो होने जा रहा है वो आप लोगों के लिए घणा ही ज़्यादा दिल्चश तूश्ट आता हुई नज़र आएगा जी हां दोस्तों सुत्रों के हवाले से इस समय एक और भी बड़ी ख़वर में नज़र आने वाली है जहां पर साब साब बोलता हुआ नज़र आएगा वो भी रिसी की मलिस्का खुद बहुत बड़ी सैतान है उसके उपर भला क्या हो सकता है जिसके बाद में नीलम बोलती हुए नज़र आएगी रिसी से कि रिसी मजाक का समय नहीं है हमें चल कर एक बाद मलिस्का की घर देखना चाहिए मलिस्का को आप लोगों को बता देना चाहता हूँ कहते हैं हर एक चीज के पीछे एक सोच होती है और इस समय की सोच किस तरीका से आधारित है वो भी देखना पड़ेगा ही दोस्तों आप लोग जानते ही हैं कि थोड़ा नहीं बलकि समय एक से बड़कर एक एक नए नए टूष्ट भी देखने को मिल रहे हैं जहां पर साफ साफ इस चीज को बोलता हुआ नजर आएगा आयूस आयूस बोलेगा कि वो तो खुद इतनी बड़ी ड्रावनी चुड़ैल है उसको भला क्या होने वाला है जी हां दोस्तों क्योंकि यहां पर आयूस का मानना यह है कि जो होता है अच्छे के लिए होता है औ में और भी कही टोष्ट आते हुए नजर आने वाले हैं दोस्तों मेरा नाम है रोहित नागर चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक करें